street light को ऑटोमेटिकली चालू और बंद करने के लिए जो हम timer इस्तेमाल करते हैं वो timer हमारा mechanical timer होता है। अब इस टाइप का जो mechanical timer होता है इनका वायरिंग करना बहुत ही सिंपल है, लेकिन यदि आप इसका प्रोग्रामिंग करने जाओगे तो आप कंफ्यूज हो जाओगे कि किस प्रकार से हम इसका प्रोग्रामिंग करें। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको सब कुछ इतना अच्छे तरीके से एक्सप्लेन कर दूंगा जिससे कि आपको कभी भी mechanical timer का वायरिंग, प्रोग्रामिंग जो भी करना हो mechanical timer में, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये जो मेरे पास में सी एन सी कंपनी का mechanical timer है, इस timer का वायरिंग समझने से पहले थोड़ा सा कुछ बेसिक चीज़ें आप समझ लीजिए। देखिए ये जो हमारा mechanical timer है, इस mechanical timer में जो टाइम को सेट करने का जो डायल होती है, ये डायल पूरा का पूरा हमारा रोटेट होते रहेगा टाइम के अकॉर्डिंग। यानी कि जिस प्रकार से एनालॉग घड़ी का जो आवर वाला कांटा होता है वो रोटेट होता है, सेम उसी प्रकार से आपका जो mechanical timer है, इस timer का जो डायल होगा वो डायल रोटेट होते रहता है टाइम के अकॉर्डिंग। तो आपको केवल यहाँ पर यह समझना है कि जो हमारा mechanical timer है, mechanical timer हमारा एक घड़ी के जैसे ही वर्क करता है, यानी कि इसके अंदर कुछ मैकेनिज्म लगाया जाता है जिसके द्वारा इसका जो कॉन्टैक्ट है, कॉन्टैक्ट चेंज होगा। कितने बजे कॉन्टैक्ट को चेंज करवाना है उसका हमें प्रोग्रामिंग करना पड़ेगा। ओके, अब इस timer का connection किस प्रकार से करेंगे चलिए समझ लेते हैं। इस mechanical timer को ऑपरेट करवाने के लिए इस mechanical timer का जो मोटर होता है, जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे जो सर्किट डायग्राम बनाया गया है, इसमें आपको बताया गया कि एक मोटर लगा हुआ है। मोटर का जो टर्मिनल है वो है सेवन और एट, यानी कि इस timer को ऑपरेट करवाने के लिए हमें सेवन और एट नंबर के टर्मिनल पे फेस और न्यूट्रल सप्लाई प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो फेस सप्लाई के लिए मैंने यहाँ पे एक एमसीबी का इस्तेमाल कर लिया और न्यूट्रल पावर सप्लाई के लिए मैंने यहाँ पर एक टर्मिनल बॉक्स का इस्तेमाल कर लिया, आप देख सकते हो। ओके, तो इस timer को फेस सप्लाई प्रोवाइड करने के लिए मैं यहाँ पे एक छोटा सा वायर का लूप इस्तेमाल करूँगा और इस वायर को मैं ले जाके मेरा जो एमसीबी है, एमसीबी के आउटपुट टर्मिनल पे इस वायर को कनेक्ट कर दूंगा और इस वायर के दूसरे सिरे को लेके जाऊंगा और जो मेरा mechanical timer है, इस timer का जो सात नंबर का टर्मिनल है उस टर्मिनल पे मैं इस वायर को कनेक्ट कर दूंगा। तो मैं यहाँ पे इसका connection कर दिया। ओके, अब इस timer का जो न्यूट्रल वाला टर्मिनल है, इस टर्मिनल पे हमें न्यूट्रल पावर सप्लाई प्रोवाइड करना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे एक वायर इस्तेमाल करूंगा, इस वायर के एक सिरे को जो हमारा टर्मिनल बॉक्स है, इस टर्मिनल बॉक्स के साथ इस वायर को मैं कनेक्ट कर दूंगा। ओके, अब इसी वायर का जो दूसरा सिरा है इसको लेके जाएंगे और ये जो नीचे में टर्मिनल है न्यूट्रल पावर सप्लाई के लिए, इस टर्मिनल के साथ हम इस वायर को कनेक्ट कर देंगे। इस प्रकार से हमें connection करना होगा।
दोस्तों, ये जो timer है, इस timer का वर्किंग को एक्सप्लेन करने के लिए मैं यहाँ पर एक लैम्प का connection करने वाला हूँ। तो मैं क्या करूँगा, इस लैम्प का जो फेस वाली वायर होगा, इस वायर को ले जाके मेरा जो timer है, इस timer का जो एनो कॉन्टैक्ट होगा, जैसे कि आप देख सकते हो इस timer का जो सर्किट डायग्राम बनाया गया है उसमें आप देखोगे यहाँ पर बनाया गया है कि एक नंबर का जो टर्मिनल है वो टर्मिनल हमारा एनो कॉन्टैक्ट है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, जो हमारा लैंप है, इस लैंप का जो फेस वाली वायर होगा, इस वायर को लेके जाना है और जो हमारा timer है, इस timer का जो एनो कॉन्टैक्ट है, यानी कि जो एक नंबर का टर्मिनल है, इस टर्मिनल के साथ इस वायर को हम कनेक्ट कर देंगे इस प्रकार से। इसके बाद इसी लैंप का जो न्यूट्रल वाली वायर होगा, इस वायर को लेके जाना है और जो यहाँ पर टर्मिनल बॉक्स इस्तेमाल किया गया है, इस टर्मिनल बॉक्स के साथ आपको इस वायर को कनेक्ट करना होगा। तो मैं क्या करूँगा, जो हमारा न्यूट्रल पावर सप्लाई वाली दोनों वायर है वो दोनों के दोनों एक साथ टर्मिनल बॉक्स के साथ कनेक्ट हो जाएंगे। ओके, अब इसके बाद में हमें केवल एक और वायर को कनेक्ट करना है। ये जो हमारा वायर होगा, इस वायर को हम ले जाके जो हमारा एमसीबी है, इस एमसीबी का जो आउटपुट टर्मिनल है, इस टर्मिनल के साथ इस वायर को हम कनेक्ट कर देंगे इस प्रकार से। अब इस वायर का जो दूसरा सिरा होगा, इसको लेके जाना है और जो timer है, इस timer का जो कॉमन टर्मिनल है, इस timer का कॉमन टर्मिनल दो नंबर का टर्मिनल है, तो इस टर्मिनल के साथ मैं इस वायर को कनेक्ट कर दूंगा इस प्रकार से। तो दोस्तों, इस mechanical timer का connection पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब हमें केवल इस timer में प्रोग्रामिंग करना है। तो प्रोग्रामिंग करने के लिए आपको इस timer का जो ऊपर का कवर है, इस कवर को आपको ओपन करना पड़ेगा। और ओपन करने के बाद आप देखोगे यहाँ पे जो हमारा रोटरी डायल है वो पूरा का पूरा ऊपर साइड में है। ऊपर के साइड में है कहने का मतलब क्या है समझिए। देखिए, यदि मैं अभी के टाइम पे ये जो डायल है, इस डायल को मैं पीछे की तरफ कर दूं तो आप देखोगे ये नीचे चला गया और बाकी सब ऊपर है। यानी कि यदि आप इसको नीचे कर दोगे तो ये हमारा ऑफ हो जाएगा। अभी मैंने यहाँ पे तीन स्विच को नीचे की तरफ कर दिया, यानी कि ये जो टाइम है, ये टाइम हमारा ऑफ का रहेगा। इसके बाद जितने भी ऊपर साइड में है वो पूरा का पूरा ऑन कंडीशन है, यानी कि डायल हमारा नीचे की तरफ रहेगा तो ऑफ रहेगा और ऊपर की तरफ रहेगा तो ऑन रहेगा। ओके, अब यदि आपको इस timer में प्रोग्राम सेट करना है तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, ये जो स्विच है इस स्विच को आपको इस साइड में करना पड़ेगा, यानी कि प्रोग्रामिंग वाले मोड में आपको लेके आना पड़ेगा। ओके, इसको हमने प्रोग्रामिंग वाले मोड में ला दिए। अब हमें इस timer में टाइम सेट करना है। तो टाइम सेट करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो ये वाला पॉइंटर है इसी पॉइंटर के सामने हम टाइम को ला देंगे। जैसे कि मान लीजिए कि अभी के टाइम पे सुबह का दस बज रहा है, तो हम क्या करेंगे, ये जो हमारा रोटरी स्विच है इसको हम रोटेट करेंगे इस प्रकार से। ओके, इस प्रकार से रोटेट करने के बाद ये जो आपका एरो है, इस एरो के सामने आपको टाइम को लेके आना है। अभी दस बज रहा है तो मैं क्या करूंगा, इसको रोटेट करते हुए दस बजे का टाइम सेट कर दूंगा। ओके, तो यहाँ पर 10 बजे का टाइम सेट हो गया। अब यहाँ पे जो आपका ये छोटा वाला डायल है इसमें आप मिनट को सेट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे दस बज के तीस मिनट का टाइम सेट कर देता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पे पॉइंटर टेन पे है और नीचे में थर्टी है, यानी कि दस बज के तीस मिनट का टाइम सेट हो गया। ओके, अब इसके बाद में इस timer में हमें टाइम सेट करना है कि कितने बजे हमें लोड को चालू करना है और कितने बजे बंद करना है। तो इसके लिए सिंपल सा तरीका है, आपको क्या करना है, यहाँ पे जो टाइम लिखा हुआ है इसी टाइम के अकॉर्डिंग आपको स्विच को ऑन ऑफ करना है। यदि आपका स्विच ऊपर की तरफ है तो ऑन है और नीचे की तरफ रहेगा तो ऑफ कंडीशन में रहेगा। अभी के टाइम पे आप देख सकते हो ये वाला जो स्विच है ये स्विच हमारा नीचे की तरफ है, यानी कि ऑफ कंडीशन में है, और इसका टाइम है ग्यारह बजे का, यानी कि ग्यारह बजे ऑफ रहेगा, फिर साढ़े ग्यारह बजे ऑफ रहेगा, फिर बारह बजे ऑफ रहेगा। उस इसके बाद बारह बजे का जो स्विच है वो ऊपर की तरफ है, इसका मतलब है कि बारह बजे आपका लाइट ऑन हो जाएगा। अब यहाँ पे जितने बजे तक आपको लाइट को ऑन रखना है तो आप इसको ऊपर की तरफ रखोगे। उसके बाद जब आपको लाइट को ऑफ करना है तो टाइम के अकॉर्डिंग जो स्विच है उसको नीचे की तरफ कर दीजिएगा। यदि आप नीचे की तरफ कर दोगे तो ऑफ कंडीशन में चला जाएगा। मैं यहाँ पे बाकी स्विच को ऑफ कर देता हूँ यहाँ से पूरा। ओके ओके, तो मैंने यहाँ पे एक बजे तक ऑफ कर दिया। उस, इसके बाद दोबारा लाइट ऑन होगा पाँच बजे तक। उसके बाद में बाकी सब लाइट हमारे ऑफ रहेंगे। ओके, तो इसी प्रकार से इस स्विच को ऊपर की तरफ करके ऑन का प्रोग्रामिंग सेट कर सकते हैं और नीचे की तरफ करके ऑफ का प्रोग्रामिंग सेट कर सकते हैं। तो प्रोग्रामिंग करने के बाद ये जो प्रोग्रामिंग वाली नॉब है इस नॉब को हमें दोबारा से ऑटो पोजीशन पे सेलेक्ट कर देना है। ओके, इसको सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर मैं एमसीबी को ऑन कर देता हूँ। आप देख सकते हो मेरा लैंप ऑफ है। जैसा कि मैंने बताया था यदि आपका टाइम कंप्लीट होगा उस टाइम पे आपका लैंप ऑन होगा। अभी मैं यहाँ पे मैनुअली इसको रोटेट करके आपको लैंप को चालू करके दिखा देता हूँ। जैसे कि यदि टाइम आपका रन होगा तो आपका जो ये डायल है रोटेट होते रहेगा, इस प्रकार से रोटेट होता चला जाएगा। अब जैसे ही टाइम होगा आपका लैंप ऑन हो जाएगा और जितने बजे तक का आप टाइम सेट करके रखोगे उतने बजे तक ही आपका लैंप ऑन रहेगा। टाइम कंप्लीट होते ही आपका जो लैंप है ऑटोमेटिकली ऑफ हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे लैंप ऑफ हो गया। अभी यहाँ पे दोबारा से हमारा टाइम सेट है ऑन होने का, तो इस पे आते ही हमारा लैंप दोबारा से ऑन हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हो लैंप ऑन हो गया, अब फिर से ऑफ हो जाएगा, ऑफ हो गया। ओके, तो ये जो डायल है पूरा का पूरा रोटेट होते रहता है, तो उसके अकॉर्डिंग हमारा जो लाइट है लाइट चालू और बंद हो जाएगा। अब यदि आपको लाइट को मैनुअली चालू करना है तो आप क्या करोगे, ये जो हमारा timer है इस timer में आप देखोगे यहाँ पर एक स्विच दिया गया है। इस स्विच को आप केवल एक बार रोटेट कर दीजिएगा। इसको रोटेट करते ही आपका लाइट ऑन हो जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पर हमारा लैंप ग्लो हो गया।
अब यदि मैं इसको दोबारा से रोटेट करूंगा तो आप देखोगे लैंप ऑफ हो गया। एक बार और रोटेट करने से लैंप ऑन और दोबारा रोटेट करने से लैंप ऑफ। ओके, तो दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो पे लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।